हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Class 7th की worksheet number 16, जो कि 13 Sep 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है English. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है The Tiny Teacher. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को। An ant uses its feelers और antenna to talk to other ants by passing messages through them. तो जितनी भी आंट्स होती हैं वो अपने फीलर्स या एंटीनास के थ्रू बात करती हैं एक दूसरे से। Watch a row of ants moving up और डाउन द वॉल। तो आपने आंट्स को वैसे भी देखा भी होगा कि वो जनरली एक रो में, एक लाइन में चलती हैं, चाहे वो कहीं आप किसी दीवार पे चढ़ रही हैं या डाउन नीचे आ रही हैं। Each ant greets all the others coming from the opposite. There are many kinds of ants. देखो, हर एक आंट जो ऑपोजिट डायरेक्शन में आती है वो एक दूसरे को ग्रीट करती हैं और जो आंट है वो अलग-अलग टाइप्स की होती हैं। The commonest among them are black और रेड वंस। तो जो सबसे कॉमन है वो ब्लैक कलर की आंट्स एंड रेड कलर की आंट्स हैं, जो हमने अपने आसपास देखे भी हुए हैं। We have seen them since we were children. और इन सबको हमने तब से देखा है जब हम छोटे बच्चे थे। But haven't paid enough attention to them, पर हमने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया उनकी तरफ। वेयर डू दे लिव, वो कहाँ रहती हैं? In their comfortable homes called nest और आंट हिल। तो वो अपने कंफर्टेबल होम में रहती हैं जिनको नेस्ट्स या फिर आंट हिल्स कहा जाता है। Each has hundreds of little rooms and passages. तो हर एक आंट हिल्स में बहुत सारे रूम्स और पैसेजेस होते हैं, यानी आने जाने की जगह होती हैं। In some of these rooms the queen ant lays eggs. तो इनमें कुछ रूम ऐसे होते हैं जहाँ पे जो क्वीन आंट है, यानी इस आंट के ग्रुप में एक आंट होती है जो कि है क्वीन आंट, यानी रानी होती है ये, वो अंडे देती है। Others are nurseries for the young ones called grubs. और जो दूसरे रूम्स होते हैं वो ये जो चींटियों के जो छोटे बच्चे होते हैं उनको ग्रब्स कहा जाता है, उनके लिए नर्सरी होते हैं, मतलब उनके लिए एक तरह से एक ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे वो खा पी कर बढ़ते हैं, खेलते हैं, हर चीज़ करते हैं, ठीक है। Workers have their reserved quarters. और जो बाकी आंट्स होती हैं जिनको हम वर्कर आंट्स कहते हैं उनके अपने अलग से क्वार्टर्स होते हैं। They spend most of their time searching for food. और वो ज़्यादातर टाइम जो है अपने फूड की सर्च में निकालते हैं। Some rooms serve as store house for this food. और कुछ रूम क्या करते हैं, इन फूड के लिए स्टोर हाउस का काम करते हैं। Soldiers have separate barracks.
और इन आंट के ग्रुप में से कुछ सोल्जर्स भी होते हैं जिनका एक अलग बैरक होता है, मतलब एक अलग ही डिपार्ट, हम कह सकते हैं स्पेस होता है। No worker has ever tried to live in a soldier's house. और जितने भी वर्कर्स आंट हैं वो कभी भी सोल्जर आंट के पास नहीं रहते हैं। No soldier has ever gone out searching for food. और कोई भी जो सोल्जर आंट है वो कभी भी फूड सर्च करने नहीं गई है। नो वर्कर और सोल्जर और cleaner has ever harmed a grub. और इनमें से चाहे वो वर्कर आंट हैं, चाहे वो सोल्जर्स हैं या क्लीनर हैं, इनमें से किसी ने भी ग्रब यानी चींटियों के छोटे बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाया है। सो यू सी, तो आप देखते हैं, an ant's life is very peaceful. तो इस तरीके से जो आंट की लाइफ है वो बहुत ज़्यादा पीसफुल होती है, क्योंकि इनमें देखो क्या है, डिवीजन है कि क्वीन आंट है, ये वर्कर्स आंट हैं, ये सोल्जर्स आंट है, ये क्लीनर्स हैं, और हर कोई अपना ही काम करता है, वो दूसरों का काम नहीं करता है। Each does its share of work intelligently and bravely. तो हर एक जो यहाँ पे पर्स, हर एक आंट है वो अपने शेयर का जो काम है वो बहुत, अ, बहादुरी के साथ और बहुत इंटेलिजेंटली वो अपना काम करते हैं। And never fights with other members of the group. और कभी भी वो अपने जो ग्रुप के मेंबर्स हैं उनसे फाइट नहीं करते हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि आंट की जो लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन्ड है और ये अपने काम को बहुत अच्छे से हमेशा करते हैं। Now read the above passage and answer the questions that follows. हमने पैसेज को अच्छे से पढ़ लिया, अब हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Question number 1, each ant does its work. तो इसका क्या आंसर है? A part, intelligently and bravely, यानी हर एक आंट अपने काम को बहुत इंटेलिजेंसी के साथ और ब्रेवरी के साथ करती है। Now question number 2, ants greet each other by touching the antenna, the ground और ईच अदर्स फीलर्स और बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है, चलो एक बार हम ग्रु-, अ, इसको मार्क करते हैं। तो इसका आप आंसर लिखेंगे part C, each other's feelers. Third question है, dash are kept in ant hills. Ant hills में क्या चीज़ें रखी जाती हैं? तो जो आंट के छोटे-छोटे बच्चे हैं जिनको हम कहते हैं ग्रब्स, वो रखे जाते हैं। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट ऑप्शन है। Question number 4, ant hills have, ant hills में क्या होते हैं? तो आंट हिल्स में होते हैं hundreds of little rooms and passages, बहुत सारे रूम्स होते हैं और पैसेजेस होते हैं। एंड फिफ्थ क्वेश्चन है, एन आंट्स लाइफ इज, एक आंट की लाइफ कैसी होती है? काफ़ी ज़्यादा पीसफुल होती है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
तो बच्चों ये थी आज की हमारी English की worksheet. आई होप आपको ये worksheet बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.